हेलो दोस्तों, मोबाइल फ़ोन की बैटरी से ज़्यादातर लोग परेशान ही रहते हैं क्योंकि जब भी वह फ़ोन चार्ज करते हैं तो उन्हें चार्ज करने में कम से कम दो से या तीन घंटे लग जाते हैं और फ़ोन की बैटरी मुश्किल से जब आधे घंटे भी नहीं चलती तो इसमें ज़ाहिर सी बात है हर आदमी को गुस्सा आता ही है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बता दूँ कि आप अपना गुस्सा तो शांत कर ही लेंगे, साथ ही साथ आप अपने फ़ोन को बहुत ही बढ़िया तरीके से चला सकेंगे और आपकी बैटरी भी पहले के मुताबिक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चलने लगेगी। तो आज मैं आपको ऐसी कुछ सेटिंग बताने वाला हूँ जिसको करने से आपका फ़ोन की बैटरी बहुत ही बढ़िया चलने लगेगी। पहले की अपेक्षा आपकी फ़ोन की बैटरी कम से कम तीन से चार गुना ज़्यादा चलेगी। तो, तो चलिए वह जानने के लिए कि ऐसी सेटिंग क्या है तो वह चलिए मैं बता देता हूँ। और यदि इससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा जिससे कि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, सबसे पहले अपनी सेटिंग पर जाना होगा। सेटिंग पर जाने के बाद आपको फ़ोन में एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन होगा, आपको इस पर चले जाना है। इस पर जाने के बाद आपको यहाँ पर एक developer option मिलेगा, आपको इस पर चले जाना है। अगर आपके एडिशनल सेटिंग में यह ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपकी एडवांस सेटिंग या सिस्टम में भी आपका उस फ़ोन में developer option मिल जाएगा। अगर फिर भी नहीं मिलता तो आपको क्या करना होगा, आपको बैक आना है, अबाउट फ़ोन वाले ऑप्शन पर चले जाना है और यहाँ पर M I U I version पर आपको यहाँ पर चार से पाँच बार क्लिक कर देना है। इसके बाद अब आपको वापस अपने फ़ोन में आ जाना है सेटिंग पर, एडिशनल सेटिंग पर। मेरे में तो पहले से था ही तो मेरे में शो कर रहा है, बट जिसके फ़ोन में नहीं दिखेगा तो उसको यह कर लेना है। उसके बाद आपके फ़ोन में developer option इनेबल हो जाएगा। इसके बाद अब आपको developer option पर चले जाना है। इस पर जाने के बाद अब मैं आपको इसकी पांच सेटिंग बता देता हूं जिससे आपके फ़ोन की बैटरी बहुत ही बढ़िया चलने वाली है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले सेटिंग की बात कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आ जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा वाईफाई स्कैन थ्रॉटलिंग, आपको इसे ऑन कर देना है। इसका ऑन करने का मकसद क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इस पर नीचे लिखा हुआ है reduce battery drain and improve network performance, यानी कि यह आपकी बैटरी को ड्रेन तो करेगा ही, साथ ही साथ आपके नेटवर्क को भी इम्प्रूव परफॉर्मेंस करेगा, यानी कि आपके नेटवर्क की स्पीड भी बढ़ जाएगी। इसलिए आपको यह सेटिंग ज़रूर ऑन कर लेनी है। तो चलिए फर्स्ट नंबर की सेटिंग हम लोगों ने कंप्लीट कर ली। अब हम लोग बताने वाले हैं मैं कि सेकंड नंबर की सेटिंग में आपको क्या करना है। तो चलिए उसके लिए भी मैं बता देता हूँ।
आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आ जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ग्राफिक्स ड्राइवर परफॉर्मेंस, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद अगर आपके फ़ोन में यह ऑन है या ऑफ़ है तो दोस्तों आपको क्या करना होगा, अगर आपके फ़ोन में यह ऑन है तो आपको इसे ऑफ़ कर देना है। अब इसका मकसद क्या होता है मैं आपको ये भी बता देता हूँ। जैसे कि मान लीजिए आपके फ़ोन में यह ऑन है, यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर आपके सारे ऐप, जितने भी ऐप हैं वहाँ पर सारे शो होते हैं और ये आपके बैकग्राउंड में प्रोसेस करते रहते हैं, जिससे कि आपके फ़ोन की बैटरी बहुत ही ज़्यादा जाती रहती है। इसलिए आपको खासकर इसे ऑफ़ कर देना है। तो यहाँ पर हम लोगों ने दूसरे नंबर की सेटिंग भी कंप्लीट कर ली है। इसके बाद हम लोग चलते हैं थर्ड नंबर की सेटिंग पर। उसके लिए आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आ जाना है और आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट्स। आपके फ़ोन में अगर यह ऑन है तो आपको इसे ऑफ कर देना है। ये ऐसा क्यों कर देना है? अब मान लीजिए ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट अच्छा तो है कि अपने आप फ़ोन अपडेट हो जा रहा है, बट कोई कोई अपडेट ऐसा होता है जिसकी ना करने को भी आपके चांस रहते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई अपडेट ऐसा है जिसको अगर आप कर देते हैं तो आपके फ़ोन में प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपके फ़ोन में यह ऑप्शन ओपन रहेगा तो वह अपडेट अपने आप हो सकता है, जिससे कि आपका फ़ोन ख़राब भी हो सकता है। तो इसलिए आपको इसे हमेशा ऑफ करके रख देना है। तो यहाँ पर हम लोगों ने थर्ड नंबर की सेटिंग भी कंप्लीट कर ली। अब हम लोग बात करने वाले हैं फोर्थ नंबर की सेटिंग की। इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे लास्ट में नीचे की तरफ आ जाना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। इसका मतलब क्या है मैं ये भी बता देता हूँ। जैसे कि आपके जितने भी एप्लीकेशन है वह सब बैकग्राउंड में प्रोसेस करते रहते हैं, तो इसलिए आपको यहाँ से नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर क्लिक कर देना है, यानी कि आपका कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में प्रोसेस ना करता रहे, जिससे कि आपके फ़ोन की बैटरी यूज़ होती रहती है। तो आपको ये भी कर देना है। तो दोस्तों आज मैंने आपको यहाँ पर चार सेटिंग बता दी है जो कि आपके फ़ोन में बैटरी को सेव करने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी काम करेंगी। तो दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thanks.